Welcome to ANECDOTE STUDY HUB at a glance program के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है राजकुमारी अमृत कौर। इनका जन्म अठारह सौ नवासी में और मृत्यु उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ था। लगभग पचहत्तर वर्षों तक इनका जीवन का कार्यकाल रहा। आगे देखेंगे कि जो राजकुमारी अमृत कौर हैं, एक गांधीवादी स्वतंत्रता सेनानी थी। गांधीवादी कहने का अर्थ है कि गांधी के विचारों से प्रेरित थी, गांधी के विचारों को मानती थी। कपूरथला के राज परिवार में इनका जन्म हुआ था और विरासत में माता से ईसाई धर्म भी मिला था, यानी जो उनकी माता थी ईसाई धर्म में विश्वास रखती थी। भारत के अनेक राज्यों में विधानसभा के सदस्य भी रही थी। स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री का कार्यभार संभाला था और उन्नीस सौ सत्तावन तक इन्होंने मंत्री पद का कार्यभार संभाला। यहाँ पे राजकुमारी अमृत कौर की तस्वीर लगी हुई है, आप देख सकते हैं। हूबहू इंदिरा गांधी की तरह लगती हैं देखने में राजकुमारी अमृत कौर। यह जो स्वास्थ्य मंत्री वाला टॉपिक है आपके परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण हो जाता है। आपके परीक्षा में प्रश्न आ सकते हैं कि स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री कौन रहे, तो आपका सही उत्तर होगा राजकुमारी अमृत कौर। उस समय उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ पचास के दशक में के अखबारों में एक न्यूज़ छपी थी कि जो राजकुमारी इस जो तस्वीर देख रहे हैं इसको राजकुमारी अमृत कौर बताया जा रहा था, लेकिन ऐसा नहीं था। ये उसी के दिखने जैसा दिखने वाली एक डुप्लीकेट महिला थी जो हूबहू उसी की तरह लग रही थी, लेकिन वो नहीं थी। यहाँ पे राजकुमारी अमृत कौर की तस्वीर है। अब हम देखेंगे एक अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न क्या है कि स्वतंत्र भारत, भारत के पहले मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? आप तो आंसर बता ही सकते हैं। ए राजकुमारी अमृत कौर, बी सरोजिनी नायडू, या सी पंडित नेहरू, या फिर डी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपका सही जवाब हमें आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यहाँ पे हमारा वीडियो खत्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। Thanks for watching, have a great day.